Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। जैसा कि आपको पता है कि 25 जून से भोज के असाइनमेंट डाउनलोड होना शुरू हो चुके हैं। आज हम बीएससी थर्ड ईयर असाइनमेंट 2022 के सब्जेक्ट मैथ फर्स्ट पेपर का सोल्यूशन देखने वाले हैं। ये सेकंड पार्ट है। पहला पार्ट यदि आपने नहीं देखा है तो कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर चैनल पर जाकर आप वहां से इसे देख सकते हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम खराब किए। यहाँ पर बीए के और बीएससी के सभी सोल्यूशन दिए जाते हैं, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ये सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच सके। हम इन क्वेश्चनों के आंसर देखने वाले हैं। यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन रहने वाला है, सिद्ध कीजिए कि प्रत्येक संतत, ये क्वेश्चन दिए गए हैं आपके, सतत फलन रीमन समाकलनीय होता है। मोबियस रूपांतरण तथा विश्लेषक फलन की व्याख्या कीजिए। यदि ए तथा बी दो घटनाएं हैं जो सिद्ध कीजिए, तो सिद्ध करना है यहाँ पर ये वाला, और निम्न पर हमें यहाँ पर समझाना यानी परिभाषा लिखनी है। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पर बिना टाइम खराब किए। तो यहाँ पर पहली हमारी यहाँ पर होने वाला है, तो सातवें क्वेश्चन से स्टार्टिंग होने वाला है, मोबियस रूपांतरण किसे कहते हैं। तो यहाँ पर जो परिभाषा लिखी हुई है वो सही नहीं दिख रही होगी थोड़ी, तो मैं यहाँ पर आपको पढ़ के दिखा देता हूँ। यहाँ पर लिखा है मोबियस रूपांतरण परिभाषा है, इस रूपांतरण को रू यहाँ पर एक मोबियस ने दिया था, ठीक है। यहाँ पर एक जो ईस्वी थे मोबियस ने दिया था, इसलिए इसे मोबियस रूपांतरण कहते हैं। ये क्यों कहते हैं? क्योंकि इस नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने दिया था। इसका सूत्र होता है W बराबर टी जेड बराबर ए जेड प्लस बी और ए जेड प्लस डी। यहाँ पर ये सूत्र होता है। इसका मतलब होता है कि ए बी सी डी बराबर नहीं है जीरो, मतलब इसका इक्वल में बराबर जीरो नहीं है। ये हमारी मोबियस यहाँ पर प्रमेय हो चुकी है। यहाँ पर इसका ये सूत्र है, तो देख लीजिए यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है। यहाँ पर ये सूत्र लिख लेना है आपको अच्छे से, और यहाँ पर इसके बारे में लिखा हुआ है। तो ये मोबियस रूपांतरण है, इसका सूत्र दिया गया है, तो अच्छे से आपको इसको नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद आगे हमारा क्या है, विश्लेषण। तो विश्लेषण फलन के ऊपर भी परिभाषा पढ़ लेते हैं, क्या लिखा हुआ है इसको भी देख लीजिए। तो ये हमारा इसका सातवें का मतलब दो परिभाषाएं दी गई थी। तो विश्लेषक फलन, किसी फलन एफ एक एफ जेड को विश्लेषक फलन कहेंगे यदि किसी बिंदु पर सतत हो। यदि किसी बिंदु पर कोई सतत होगा तो उसे क्या कहेंगे, विश्लेषक फल फलन कहेंगे, तथा कौशी रीमन समीकरण को संतुष्ट करे। यानी दो चीज़ें होनी चाहिए, एक तो आपका क्या होना चाहिए फल, यहाँ पर फलन कब कहेंगे, यदि किसी बिंदु पर सतत होगा, या फिर कौशी रीमन समीकरण को संतुष्ट करेगा। यहाँ पर ये इसका समीकरण दिया गया है, तो यहाँ पर क्या दिया गया पढ़ के दिखा देता हूँ। डेल्टा यू Upon delta N equal to delta V upon delta Y. ये हमारा यहाँ पर ये हो जाएगा, या फिर इसका यहाँ पर ये माइनस वाला होता है उल्टा, तो इसको लिख सकते हैं इसकी जगह पे। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दिया गया एट। तो एट वाले में हमें क्या करना है यहाँ पर देख लेते हैं, क्वेश्चन को देख लीजिए पहले क्या दिया गया है। तो क्वेश्चन यहाँ पर कुछ इस प्रकार से दिया गया है, सिद्ध करना है हमें यहाँ पर किन्हीं दो घटनाओं ए तथा बी के लिए सिद्ध कीजिए कि पी ए संग बी बराबर P A plus P B minus P A सर्वनिष्ठ बी। यहाँ पर ये सिद्ध करना है हमें। तो पहले यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर मान लेते हैं। तो यहाँ पर मान लेना है आपको, यहाँ पर क्या मानेंगे, हम जानते हैं कि घटनाओं ए और बी के सम्मिलित दो परस्पर अपवर्जी घटनाओं का घटनाओं का है, यहाँ पर ध्यान रखना, घटनाओं कौन कौन सी है आपकी ए तथा यहाँ पर यह हो जाएगी, इस रूप में व्यक्त किया जा सकता है। इसके बाद आप जानते हैं कि ए सर्वनिष्ठ बी का मतलब ए संग बी बराबर होता है, आप इस प्रकार से लिख सकते हैं और इस प्रकार से इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। और इसका डायग्राम कुछ इस प्रकार से बनाया जाता है, तो इसको भी देख लेते हैं किस प्रकार से बनाना है आपको। तो ये रहा डायग्राम इसका, जस्ट इसी के जैसा आपको बना लेना है इसे। और डायग्राम बनने के बाद यहाँ पर ये यूनि पूरा बॉक्स होता है, इसे यूनियन बोलते हैं, यानी ये पूरा बॉक्स यूनियन हो जाएगा। ये ए है और ये बी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ये पहला वाला गोला ए है और ये दूसरा वाला गोला क्या है, बी हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर इसको सर्व ये संग यहाँ पर सर्वेस्ट निकाला है इन्होंने, सर्वेस्ट देख सकते हैं आप इसका। यहाँ पर इसके बाद थोड़ा और भाग रह जाता है इसका, तो ये भी आपको नोट डाउन करना है, इसलिए इसलिए इसे यहाँ पर ये पॉइंट लिख लेना ये, और इसके बाद ये सिद्ध हो जाएगा आपका। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा आठ का आंसर यहाँ पर समाप्त होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं नौ। तो नौ हमारा क्या दिया गया, नौ में हमें दो तीन परिभाषा लिखनी है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नौवा देख लेते हैं पहले क्या पूछा है उसमें। तो यहाँ पर ये रहा आपका पेपर। तो इसमें नौवें में हमसे पूछा है मानक विचलन, मानक यहाँ पर क्या मानक विचलन, माध्य विचलन, सहसंबंध और समाश्रयण, इन चार चीज़ों पर परिभाषा लिखनी है। तो लाइन से लिखते चलेंगे इनको, आइए देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा मानक विचलन। तो मानक विचलन के ऊपर आपको यहाँ पर परिभाषा लिखनी है। तो देख लीजिए यहाँ पर, तो जेम्स ड्रेवर के अनुसार दिए हुए प्राप्त आंकड़ों के माध्यमान से मध्यमान से प्राप्त अंकों के विचलनों के वर्गों के मध्यमान का वर्गमूल द्वारा प्राप्त मान ही प्रमाणिक विचलन होता है। यहाँ पर बस ये पूरी परिभाषा आपको यहाँ पर मतलब ये पूरी लाइनें आपको एक साथ कनेक्ट करके लिखना है। इसको किससे व्यवस्थित करते हैं, यहाँ पर ये सिग्मा से करते हैं। सिग्मा इस प्रकार से दो प्रकार से लिखा जाता है, सिग्मा ऐसे भी लिखा जाता है और इस प्रकार से नौ के जैसा भी, ना के जैसा भी लिखा जाता है, यानी इस प्रकार से ये इस प्रकार से लिखा जा सकता है, सिग्मा से दर्शाते हैं।
इसके बाद यहाँ पर ये पॉइंट भी दिया गया है, मानक विचलन विचलनशीलता की सबसे ज़्यादा स्थायी और शुद्ध माप होती है, ठीक है। इसके बाद क्या करेंगे आप, यहाँ पर इसका सूत्र होता है मानक विचलन का। मानक विचलन को एस डी बताते हैं। एस डी बराबर होता है आपका यहाँ पर अंडर रूट में sigma D square upon N, ये फॉर्मूला हो जाएगा आपके। इस प्रकार से दो फॉर्मूले और होते हैं। अब इसमें क्या क्या है, इसमें ये लिखा हुआ है यहाँ पर, आप इससे लिख सकते हैं। डी बराबर होता है प्राप्त, यहाँ पर प्राप्त अंकों का मध्यमान से विचलन, एन प्राप्त अंकों की संख्या, यहाँ पर ये दिए गए, तो यहाँ पर सूत्र लिखे जाएंगे। इसके बाद अब हमें लिखना है मत यहाँ पर माध्य विचलन। तो माध्य विचलन के बारे में यहाँ पर पढ़ लेते हैं क्या दिया गया। माध्य विचलन एक संख्या की माप है जो कि किसी दिए गए डेटा संग्रह के औसत मूल्य से औसत विचलन की गणना करता है। माध्य विचलन की गणना विभिन्न डेटा श्रृंखलाओं का उपयोग करके की जाती है, जैसे कि यहाँ पर ये लिखा हुआ है यहाँ पर, तो आप अच्छे से नोट डाउन इसको कर लेना और पढ़ लेना है। इसके बाद इसका ये सूत्र दिया गया, इसको देख लीजिए, ये रहा हमारा फॉर्मूला। तो माध्य विचलन हो जाएगा, ये माध्य विचलन लिखा हुआ है इंग्लिश में, हिंदी में लिख लेना इसको। यहाँ पर सिग्मा, इसे पढ़ते हैं सिग्मा मॉड एक्स और एक्स का बार यहाँ पर, और ये एन हो जाएगा, ये फॉर्मूला है। इसके बाद यहाँ पे क्या है, ये गलत लिखा है, यहाँ पर लिखना था यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या क्या है, एक्स यहाँ पर डेटा के बारे में बताया गया है, और यहाँ पर ये सेट, तो इसके बारे में देख लीजिए। एक्स डेटा सेट में प्रत्येक मान को दर्शाता है, और यहाँ पर जो दिया गया है नीचे एक्स बार क्या दर्शाता है, यहाँ पर एक्स बार दर्शाता है कि डेटा सेट के मध्य यहाँ पर माध्य मान को दर्शाता है। यहाँ पर दो हो जाएंगे। इसके बाद नीचे है ये एन का मान है, एन से दर्शाना है इसे, डेटा मानों की कुल संख्या कितनी है, और यहाँ पर ये दिया गया है मोड निरपेक्ष मान का प्रतिनिधित्व करता है, अर्थात यह चिन्ह को अपेक्षित करता है, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर ये हमारी परिभाषा पूरी होती है। इसके बाद अगली परिभाषा आपकी जो पूछने वाले हैं वो है समाश्रयण, समाश्रयण विश्लेषण, इसके ऊपर है आपकी यहाँ पर ये परिभाषा, ठीक है। लास्ट वाली परिभाषा सहसंबंध होगी आपकी, इसको देख लेते हैं। तो पहले कौन सी सहसंबंध है या समाश्रयण है, ठीक है, इसको देख लेते हैं। क्वेश्चन पेपर कहाँ पर है तो उसी में देख लेते हैं आपकी पहली परिभाषा कौन सी है। तो पहले हमें लिखनी है सहसंबंध, तो आप सहसंबंध वाला क्वेश्चन पहले देखेंगे, उसके बाद लिखनी है समाश्रयण। तो पहले सहसंबंध को देख लेते हैं, थोड़ा इधर उधर हो चुका है इसका, तो पहले देखते हैं हम सहसंबंध। तो ये रहा सहसंबंध के ऊपर परिभाषा, तो आपको ये लिख लेनी है, ठीक है। सहसंबंध की आपको यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे हेडिंग डालकर और यहाँ तक लिख लिया जाएगा। इतना लिख जाने के बाद ये सहसंबंध का आपका पूरी हो जाएगी परिभाषा। यहीं तक लिखनी है आपको, परिवर्तनों को किसी सीमा तक प्रभावित करते हैं। यहाँ तक हो जाने के बाद फिर आपको लिखनी है समाश्रयण की परिभाषा। तो ये यहाँ से रही, ये रही समाश्रयण विश्लेषण।
एक चर के ज्ञात मूलों के आधार पर दूसरे संबंधित चर मूलों का अनुमान लगाने की संख्यांकी विधि, ये इसको परिभाषा दी गई है। ये आपके इसके उदाहरण हैं। वर्षा एवं चावल उत्पादन में सहसंबंध होने पर, यहाँ पर ये यहाँ पर सूत्र दिया गया, इसको लिख लेना है आपको। वर्षा के आधार पर चावल उत्पादन की मात्रा ज्ञात करना, ठीक है, यहाँ पर ये हो जाएगा। तो यहाँ पर ये पॉइंट लिखे हैं, आप लिख सकते हैं, इसका महत्व भी लिखना है यहाँ पर। तो ये महत्व दिया गया है इसकी, तो महत्व भी आप लिख सकते हैं। इसके बाद ये थोड़ा इसका और रह गया है महत्व, ये सूत्र ज्ञात करने के लिए। यहाँ पर ये चार पॉइंट हो जाएंगे, ये सूत्र है इसका, R equal to plus minus under root में B X Y dot Y B X Y, यहाँ पर डबल वाला हो जाएगा, इसी का गुणा करना है, यानी वर्ग कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर विशेषताएं लिखनी है, ये दो तीन आपकी, तो ये विशेषताएं हो जाएंगी। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। एक बार और मैं आपको यहाँ पर रिवाइज करवा देता हूँ, ढंग से देख लीजिए। तो यहाँ पर यह सहसंबंध है, इसके बाद ये विशेषताएं हैं आपकी समाश्रयण की, इसके बाद ये आपका सूत्र है इसका, तो पूरा देख लीजिए एक बार अच्छे से।